हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों objective general English by SP Bakshi, chapter number 6, exercise number C. बिल्कुल दनादन कर रहे हैं दोस्तों, बहुत ही प्यारी एक्सरसाइज अब आने वाली है, बहुत इंपॉर्टेंट एक एक्सरसाइज जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं। सीधा लिए चलता हूं चैप्टर नंबर 6 की एक्सरसाइज नंबर सी। दोस्तों वर्कबुक एक्सरसाइज सी है, शुरू के 10 क्वेश्चंस करेंगे, एक एक क्वेश्चन पे मेरी बात को ध्यान सुनिएगा, बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं बताऊंगा एरर क्या है, मिस रिलेटेड सब्जेक्ट्स है यहाँ पे, बिना उसके क्लॉज गड़बड़ हो जाता है। चलो दोस्तों सीधा आपको लिए चलता हूं। देखिए क्वेश्चन देख लेते हैं पहले। Use these participle clause absolute phrase correctly, बहुत जरूरी है, जब तक वो करेक्टली नहीं लिए जाएं इनका मीनिंग नहीं निकलेगा। अब देखिए दोस्तों, writing a letter a beggar disturb her. अब मुझे बताइए क्या बैगर लेटर लिख रहा था? नहीं ना, मुझे ये क्लियर पता चल रहा है कि वह लड़की जो है वो लेटर लिख रही थी और उसको इस बैगर यानी कि भिखारी, बैगर यानी भिखारी ने डिस्टर्ब किया पास्ट में। तो दो तरीके हैं मेरे पास। वाइल राइटिंग अ लेटर, देखिएगा इसको अगर मैं वाइल राइटिंग अ लेटर करके और ये हटा के इसको पैसिव बना देता हूं, she was disturbed by a beggar, ये एक तरीका है। वापस देखिएगा, while writing a letter, letter लिखते हुए she was disturb, तो शी के लिए ये भी आ गया, शी के लिए वो भी आ गया, she was disturb. हमने देखा था दोस्तों एक तरीका होता है इसे पैसिव में कन्वर्ट करने का। ये तो हो गया पूरा सेंटेंस ही बदलने वाली बात, बहुत ज्यादा नहीं बदलना है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं शुरुआत में लिख दूं while she was writing a letter, जब वह लेटर लिख रही थी, अ बैगर डिस्टर्ब्ड हर, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। दोनों ही तरीके अप्रोप्रिएट हैं, हमें मिस रिलेटेड सब्जेक्ट्स नहीं रखने, मिस रिलेटेड क्लॉज नहीं रखने, रिलेशन पता होना चाहिए। या तो हम यहां पे जिसके बारे में कह रहे हैं writing, while writing a letter, she उसके बाद आए, मतलब यहां जो शी है वो उसके लिए आए, तो she was disturb जैसे हमने पैसिव का। दूसरा नहीं तो इसका सब्जेक्ट अलग ही दे दो, while she was writing a letter a beggar disturbed her, तो दोनों ही चीजें बिल्कुल अप्रोप्रिएट है। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, being fine we decided to go on picnic. अब मुझे क्या लग रहा है, वो क्या कह रहा है, हम लोग जो हैं हम वो फाइन थे, यानी हमारी पहले तबीयत ठीक खराब थी, उसको बाद ठीक हो गई, ठीक तबीयत होने के बाद हम लोगों ने सोचा कि भैया पिकनिक चले जाएं। ऐसा नहीं कहना चाह रहा है यार, ये कहना चाह रहा है कि भैया मौसम बहुत अच्छा था, यानी it being fine, fine weather, fine day, sunny day.
इट बीइंग फाइन, बहुत अच्छा दिन था यह, we decided to go on picnic, हमने डिसाइड किया चलो पिकनिक पे चले चलें। तीसरे नंबर पे देखिए, being late the teacher punished her. अब इसकी हिंदी समझिएगा क्या कह रहा है, ये कह रहा है टीचर जो लेट आई थी इस कारण से उस लड़की को पनिश किया। अब मुझे बताओ यार क्या दिमाग खराब हो रहा है, टीचर लेट थी तो उसको पनिश काहे को करेगी? रिलेशन हमेशा सही होना चाहिए, कनेक्शन सही बैठना चाहिए। भाई आपको क्लियर पता चल रहा है। देखिएगा दो तरीके बता रहा हूं, या तो मैं यहां लगा दूं she being late the teacher punished her, नहीं पसंद है ये तरीका, कोई खास बात नहीं है। बीइंग लेट पैसिव बना दो, she was punished by the teacher, लगाओ ना लगाओ टीचर ही पनिश करेगा। सो, आपके पास दोनों तरीके हैं, being late she was punished ये भी सही है, she being late, क्योंकि हमें क्लियर होना चाहिए, सेंटेंस से क्लियर पता चल जाना चाहिए बॉस लेट कौन था, बिना उसके सेंटेंस का मीनिंग जो है हवे में हो जाएगा। क्या ये बात समझ आ रही है? मैं एक एक क्वेश्चन दोस्तों आपको अच्छे से समझा रहा हूं, रीजनिंग के साथ बता रहा हूं। मैं ये चाहता हूं कोई तरह की डाउट होना दोस्तों, आप हमें पूछेंगे नहीं, मैं आप डाउट सॉल्व कर पाऊंगा नहीं। मेरी कोशिश है एक एक चीज को आराम से, एक एक चीज को विस्तार से, डिटेल से आप लोगों को समझा रहा हूं। देखिए दोस्तों, but for working hard she would have pass. उल्टी बात कह रहा है ये, ये कह रहा है उसने वर्क हार्ड किया होता तो पास, मतलब उसने किया, बट फॉर का मतलब है नहीं किया, तो वो पास कैसे हो जाएगी? मतलब यहां पे क्या आना चाहिए, नॉट आना चाहिए। अगर वर्क हार्ड नहीं किया होता तो वह पास नहीं होती, यहां पे नेगेटिव आ जाएगा, चार नंबर में वुड नॉट हैव पास हो जाएगा। अब आगे देखिएगा दोस्तों, पांच number, in spite of being late, late होने के बावजूद teacher did not punish her. अब मुझे बताओ टीचर लेट आई क्या? सेम टाइप का क्वेश्चन है जैसा थर्ड नंबर में था। अरे भाई टीचर लेट नहीं आ रहा है, आपके पास दो तरीके हैं। In spite of being late she was not punished, वापस सुनिए, पैसिव बनाना है, she was not punished by the teacher, या तो ये कर लो। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका है ऑल्दो, इन स्पाइट की जगह अपन ऑल्दो लगा लेते हैं कि भाई ऑल्दो शी वॉज लेट, हालांकि वो लेट थी, the teacher did not punish, उसको पनिश ही नहीं किया भाई। समझ आया कि नहीं? तरीका समझना है सही करने का। तो या तो मेरे पास ये है कि भाई ऑल्दो शी वॉज लेट कर दूं तो शी आ गया लेट होने के लिए और टीचर अलग से हो गई। अदरवाइज क्या होता है दोस्तों, द टीचर बीइंग लेट कैसे होगा बताओ जरा। चलिए अगला वाला क्वेश्चन देखते हैं। क्लाइंबिंग अप द स्टेयर्स, सीढ़ियां चढ़ते हुए, हर सैंडल ब्रोक एंड आ, इसको थोड़ा सा इधर करना पड़ेगा। देखिएगा, क्लाइंबिंग अप द स्टेयर्स, कैसे? While climbing up the stairs, उस दौरान क्या हुआ, उसका सैंडल ब्रोक आउट हो गया और वह फेल, फेल यानी शी फेल का मतलब गिर गई। तो बेटर है वाइल she was climbing. देखो क्या होता है, हमने यहां पे she was क्यों लगाया वो समझना आप लोग। She was लगाने का जो रीजन है ना वो क्या है, अगर मैं लिखता हूं while climbing up the stairs, देखना while climbing up the stairs, stairs चढ़ते वक्त हर सैंडल ब्रोक, क्या उसकी सैंडल चढ़ रही थी सीढ़ियां? नहीं, she was climbing up, वह चढ़ रही थी। सही क्या हो जाएगा, while she was climbing up the stairs, उसके सैंडल टूट गए और वह गिर गई। एक और क्वेश्चन नेक्स्ट वाला देखो, having passed BA examination, examination pass करके ही ऑफर्ड मी अ जॉब। अब एक बात बताओ मुझे, बीए एग्जाम उसने पास करी और वह मुझे जॉब ऑफर कर रहा है, ऐसा लग रहा है क्या? कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है ना। आपको समझना पड़ेगा, यहां आई लगाना पड़ेगा। I having pass BA examination, मैंने बीए की एग्जामिनेशन पास करी, ही ऑफर्ड मी अ जॉब, उसने मुझे जॉब दी। तो यहां का सब्जेक्ट अलग से आई लिखना पड़ेगा। आपको नहीं लगता है कि साहब आई नहीं लिखेंगे, मत लिखो, हमारे पास दूसरा भी तरीका है। Having passed BA examination I was, passive बना दो, I was offered a job. मैंने आपको कहा था जब हमने चैप्टर कंप्लीट किया था, मिस रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आए थे और वहां मैंने आपको तरीका भी बताया था सही करने का क्या तरीका है। मल्टीपल तरीके हैं दोस्तों, मल्टीपल तरीके, हमें सही करना आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए साहब, ऊपर कर लेता हूं थोड़ा सा एट नंबर, देखिए जरा। In spite of being a miser, miser होने के बावजूद everybody likes to spend money. अब ध्यान से देखिएगा क्या कह रहा है, मनी ऑन हर, ध्यान से देखिएगा, पूरी बात कह रहा हूं। In spite of being a miser everybody likes to spend money on her. अब मुझे बताओ क्या हर कोई माइजर है? माइजर यानी कंजूस नहीं, हम ये कहना चाह रहे हैं कि वह माइजर है। तो आपको ऐसा कह सकते हैं, इसको हटा देता हूं, ऑल्दो she is miser, हालांकि वो माइजर है, हर कोई उस पर पैसा खर्च करता है। क्या ये बात समझ आ रही है? उल्टा भी कर सकते थे, in spite of being miser शी, आ, लेकिन उसको रहने दो क्योंकि वो लाइक्स टू स्पेंड वाला है, उसको पैसिव में नहीं करते हम, हम तो सीधी सी बात करते हैं। In spite of being a miser की जगह आ जाएगा although she is a miser. Question number 9 देखिए साहब, while taking admission to a school, school में एडमिशन लेते हुए a birth certificate must be shown. अब मुझे बताओ, पूरी प्रक्रिया के दौरान आप सर्टिफिकेट दिखाते हैं या जब आप एडमिशन लेते हैं उसी समय दिखाते हैं? जब कोई चीज पूरी प्रक्रिया के दौरान करते हो तो आता है वाइल, और अगर एक मोमेंट पे काम करते हो तो क्या आना चाहिए? बिल्कुल सही सोचा आपने, यहां वाइल के स्थान पे क्या आ जाएगा? W H E N, when. When taking admission to a school, जब स्कूल में एडमिशन लेते हैं बर्थ सर्टिफिकेट को दिखाना पड़ता है, सिर्फ उसी समय उस पॉइंट पे, ना कि उस पूरे प्रक्रिया के दौरान। आखिरी क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, booking cooking my dinner in the kitchen a strange sound attracted. अब मुझे बताओ कि कुकिंग कौन कर रहा था? साउंड कर रही थी क्या? मैं कर रही थी, मैं कर रहा था। So while I was cooking my dinner, जब मैं मेरा डिनर पका रहा था, एक स्ट्रेंज साउंड जो अट्रैक्टेड माय अटेंशन, मेरे को एकदम से अलग सा साउंड आया। तो while I was, while I was भी कर सकते हैं, व्हेन आई वॉज भी कर सकते हैं, दोनों ही सही होगा। तो दोस्तों यहां हमने 10 क्वेश्चन देखे, लेकिन ये बहुत बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे दोस्तों, क्योंकि इन 10 क्वेश्चन से काफी सारी चीजें आपकी एग्जाम की हल हो जाएंगी। दोस्तों आप एयरफोर्स का, एनडीए का, सीडीएस का, बैंक SSC, कोई एग्जाम दे रहे हो, ये क्वेश्चन बहुत जरूरी हैं। एक एक क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, मैंने जो बताया उस बात पे ध्यान दीजिए। फिर भी आपको लगे कोई डाउट है दोस्तों, डाउट्स जरूर पूछिए। मोस्ट इंपॉर्टेंटली कमेंट बॉक्स में या हमें हमारे मोबाइल नंबर पे व्हाट्सएप के माध्यम से स्क्रीनशॉट लेके डाउट जरूर पूछिए। Thank you and take care.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.